चावल की वजह से भारत और थाइलैंड में बवाल। एक दाने जितना दिखने वाला चावल इस समय भारत थाइलैंड के बीच जंग की वजह बन गया है। अबू धाबी में इस समय विश्व व्यापार संगठन की तेरहवीं कॉन्फ्रेंस जारी है। यूँ तो इस कॉन्फ्रेंस में कई अहम मसलों पर चर्चा हो रही है, लेकिन एक मुद्दे ने पूरी दुनिया का ध्यान अपनी तरफ खींचा है। यहाँ पर जब थाइलैंड के राजदूत ने भारत पर सब्सिडी वाले चावल को निर्यात करने का आरोप लगाया तो मामला गर्मा गया। भारत की तरफ से थाइलैंड को भी करारा जवाब दिया गया, लेकिन मामले पर सबका ध्यान गया है। थाइलैंड का कहना है कि भारत सब्सिडी वाले चावल का निर्यात करके दुनिया में अपना प्रभाव बढ़ा रहा है, जबकि भारत ने उसके आरोप को बकवास बनाकर खारिज कर दिया। जानिए क्या भारत थाइलैंड दरार का असर अब व्यापारिक रिश्तों पर पड़ेगा? दरअसल नए विवाद के बाद दोनों देशों के बीच नया राजनीतिक तनाव पैदा हो गया है। हांगकांग स्थित वेबसाइट बीएन ब्रेकिंग की रिपोर्ट के अनुसार डब्ल्यूटीओ ने थाई राजदूत पिम चानोक वोन कोपान पिटफील्ड की तरफ से आरोप लगाया कि भारत के चावल पर भारी सब्सिडी दी जाती है, इससे उसे अंतर्राष्ट्रीय निर्यात बाजार में बढ़त मिलती है। उनकी तरफ से एक एडवाइजरी मीटिंग में ये टिप्पणियां की गई। इन टिप्पणियों का अमीर देशों के कुछ प्रतिनिधियों ने समर्थन भी किया। इससे भारत और ज्यादा नाराज हो गया है। वहीं कई मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार भारतीय अधिकारियों ने टिप्पणियों पर थाई सरकार के समक्ष कड़ा विरोध दर्ज किया है। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने भी संयुक्त राज्य व्यापार प्रतिनिधि कैथरीन ताई और यूरोपीय संघ के कार्यकारी उपाध्यक्ष वाल्डिस डोम्ब्रोवस्की के सामने अस्वीकार्य भाषा और व्यवहार के खिलाफ मुद्दा उठाया है। भारत सरकार के अधिकारियों का कहना है कि थाई राजदूत के तथ्य गलत थे। उन्होंने कहा कि देश में उत्पादित चावल का करीब 40 फीसदी हिस्सा सरकार द्वारा खाद्य सुरक्षा उद्देश्यों के लिए अधिग्रहित किया जाता है। अधिकारियों की माने तो सरकारी एजेंसियां जिस बाकी बची हुई उपज को हासिल नहीं करती हैं, उसका एक हिस्सा भारत की तरफ से बाजार मूल्य पर निर्यात कर दिया जाता है। आपको बता दें कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा चावल निर्यातक है। साल 2022 में वैश्विक चावल व्यापार में भारत की करीब 40 फीसदी हिस्सेदारी थी और गैर बासमती सफेद चावल के शिपमेंट पर प्रतिबंध लगाने के बावजूद दक्षिण एशियाई देशों ने पिछले साल दुनिया के शीर्ष चावल निर्यातक का खिताब बरकरार रखा। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक थाईलैंड राइस एक्सपोर्टर एसोसिएशन का ने कहा है कि उबले चावल पर 20 प्रतिशत शुल्क लागू किया जा रहा है। हालाँकि चावल निर्यात प्रतिबंध के कारण वैश्विक बाजार में भारत की हिस्सेदारी 27 फीसदी कम हो गई है। वहीं टीआरआईए के मानद अध्यक्ष चुकियाट ओप्सवांग के अनुसार भारत ने साल 2022 में 22.3 मिलियन टन की तुलना में 2023 में 16.5 मिलियन टन चावल का निर्यात किया है, यानी 2022 की तुलना में 2023 में चावल का निर्यात घटा है।
वहीं थाइलैंड के राजदूत की टिप्पणी तब आई जब भारत ने डब्ल्यूटीओ के तेरहवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन में खाद्य सुरक्षा के लिए सार्वजनिक स्टॉक होल्डिंग के स्थायी समाधान की अपील की। पश्चिमी देश जो भारत के चावल निर्यात प्रतिबंध से परेशान है, यह दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि दक्षिण एशियाई देश वैश्विक बाजारों में सब्सिडी वाले अनाज बेचकर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में हेराफेरी कर रहे हैं। वहीं बीएनएन ब्रेकिंग के अनुसार भारत और थाइलैंड के बीच विवाद के नतीजे का वैश्विक व्यापार संबंधों पर व्यापक प्रभाव पड़ सकता है। खासकर डब्ल्यूटीओ में कृषि सब्सिडी पर भविष्य की चर्चा पर खासा असर पड़ सकता है। Bureau report, market times TV.